नमस्कार दोष्टों अभी अभी आश्मान में दिख रही अजीबो गरीब रहसे में रोस्टनी को लेकर बड़ी खबर सामने आई है तता पूरी सच्चाइबी आपको इस वीडियो में पता लग जाएगी आखिरकार ये दिखने वाली रोस्टनी क्या है जो की बार बार आश आसमान में दिखाई दे रही है। अंत्रिक्ष में चोड़ते हैं। इस रोकेट में दो स्टेज होते हैं। पहला स्टेज आमतोर पर लॉंचिंग के नो महीने बाद धर्ती पर वापस लोट आता है। जबकि दूसरा स्टेज स्टार लिंक सेटिलाइट को धर्ती की निचलिक अक्चा में इस्थापित करता दूसरा स्टेज कुछ समय बाद धर्ती पर वापस क्रेश लेंडिंग करता है। इस से पहले पिछले साल दिसंबर में भी पंजाब में स्टार लिंक सेटिलाइट देखने को मिले थी। सुरवात में लोग थोड़ा परिसान जरूर हुए थी। लेकिन जब बाद में पता चला कि आखिरकार ये है क्या तब रहात की सांस ली। एलन मस्क अपने स्टारलिंग इंटरनेट सेटलाइट की बदोलत पूरी दुनिया की अंतरिक से बहतरीन और तेज इंटरनेट की सुविदत देना चाते हैं। इस सेटलाइट सर्विस का फाइदा अभी 40 दिस उठा र रहे युद्ध के दोरान भी एलन मस्क ने स्टारलिंग सेटलाइट के जरिये युकरेन को इंटरनेट की सुविदा प्रदान की ती। इस पेस एक्स कंपनी ने मार्च 2022 में इस बात की गूशन की थी कि स्टारलिंग के 2.50 लाग सब्सक्राइबर हो चुके हैं जो मई तक ब इतनी उचाई पर सूरज की रूशनी धर्ती के दूसरी तरफ से इन पर पड़ती है जिसकी बज़े से रात में चमकते हुए दिखते हैं ऐसा लगता है कि कई बल्वों को एक कतार में जोड कर आसमान में उड़ाया जा रहा हो इस साल तीन फरवरी स्पेक्स एक्स ने मंडल में आकर खाक हो गई है आलांकि उसके बाद एलन मस्क की कमपनी इस पिक्स एक्स ने कई बार स्टार लिंक इंटरनेट सेटलाइट की लॉंचिंग की गई है इसी प्रकार की रहसे में चीजों की अपडेट पाने के लिए चैनल अभी ही सबस्क्राइब करें बेल आइ